दीखिए पंजाब के मुख्यों, मंदरी कुल्म बला कर के हर चीज में से राजिनीती घुन्टे हैं मेरा इनको कहना ये है कि इस परकार के विशों में जो एक सारजूनिक तौर पर जिन चीजों को, हम को काम करना चाहिए सब को मिलके करना चाहिए तो एक दूसरे के खिलाफ राजनितिक बातें बोलते हैं तत्थे-तत्थे हैं अब हरियाना मालों को काम अच्छे कर रहा है तो हरियाना अपने असाफ से बोलेंगे उनको पीड़ा यह होती है कि हाँ हरियाना के लोगों अपने शायद गलत बोल रहे हम ठीक बोल रहे हैं इस प्रकार का नहीं है मैंने पहले भी कहा है हाज मैं फिर धुरा रहा हूँ हर्याणा के पिछले साल की अपिक्षा जितने भी प्राली जलाने के अगडे थे शेटलाइट बताता है, हम नहीं बताते हैं हमारे 25 परसंट अख्यों कम हुए हैं या्नि पिछले साल की घटनाएं अगर मैं देखता हूं तो 25 परसंट कम हो करके शिरफ 249 छटनाएं अब सामने आई हैं जो पिछले साल 25 परसंट उसे कम हैं और अगर और पंजाब की घटनाएं में इस समय जो शेटलाइट बता रहा है वो पिछले साल की घटनाओं से उनमें 20 परसंट बढूतरी हुई है यह नहीं बोल रहे हैं यह चापते हैं और इसमें उनको तकलिफ होगी मैंने परसों दो देने पहली स्टेटमेंट दी है पास समय तो मेर जो लेकर के जाता प्राली खरीद के ले जाता है उनको पर बेल चाहे वो आइस्वेल का हमारा एथरोल प्लांट अभू लेके जाए चाहे गोशाला लेके जाए पांस सुर रोपया टन उनको हम देते हैं फिर किसान को बेल बढ़ाने के लिए या उस सारी प्राली को खेतों के अंदर ही यानि बाही करने के लिए और उसके अंदर मिलाने के लिए हम जितने भी अप्लेटर सजदने उपकरण हैं उन सब के उपर भी हम 50% किसान को सबसीड़ी देते हैं और अगर कस्टम हाइरेंग सेंटर के माध्यम से वो सारा आता है उसमें तो हम 80% भी यानि कुल म है इतने सारे इंप्लेमेंट्स हमने खरीद के दे हुए आज की रेट में यानि पिछले वर्ष तक बहत्तर हजार उपकरण यह हमने किसानों को उपलत करा हुए और इस साल का मारा भी टार्गेट साड़े साथ हजार का और है यानि कुल मिला करके लगबक 80,000 यह उपकरण जो है इस वर्ष के अंतक हो जाएंगे हम इतना काम करते हैं तब जाकर के प्राली जलाने से लोग रुकते हैं और अभी हमारे आगे की जो जना है तो और हैं कि सब प्राली जितनी भी है वो किसान बेचे जलाए नहीं और उसकी बिकरी के वस्ता हमारे 24 उद्योग ऐसे हैं जो सहमधी दे चुके हैं कि हम प्राली खरीदेंगे हम एक एक जिले में उसका कमांड एरिया बना रहे हैं कि उस कमांड एरिया के माद्यम से उनकी प्राली का उप्योग चाहे एनरजी बनाने के लिए चाहे बिकेट्स का जो उप्योग हम करेंगे थर्मल प्लांट में करें मेरा उनको एक ड्वाइस है कि वो इस प्रकार की राजनितिक बातें ना करें किसान के हित्मे करें और किसान के हित्मे करने के लिए इस सारी चीज़े प्रदेश के अपने अजंडे में होता है अब प्रदेश के अजंडे को पूरा करने के लिए हमेशे केंद्र सरकार को कभी गालिया देना कभी हर्याना के बरत बोलना यह उचित नहीं है ऐसी राजरीती बिलकुल ना करें वरना जनता जो है इन सारी चीजों को सुनती है देखती है और उनके बारे में जनता की जो दार्णा बनेगी वो को अच्छी नहीं बनेगी